नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक्जाम वारियर के यूट्यूब चैनल पर अगर आप HPJIT पोस्ट कोड़ 965 की त्यारी कर रहे थे तो आपके लिए एक अच्छी खबर यहां पर है जो पद थे इसमें भड़ोतरी हो चुगी है पहले आपने देखा होगा 198 पोस्ट, HPJIT पोस्ट वोड 965 के लिए थे और पदों के ब्रेकप कुछ इस परकार से थे यहां पर देख सकते हो ब्रेकप आप पोस्ट यहां पर किस डिपार्टमेंट में कितनी सीटी थी आप देख सकते हो जैसे कि for example जो 9 नंबर पर technical, educational, vocational and industrial training है उसमें 16 पद पहले थे लेकिन अब जो यहां पर नए पदों की संक्या यहां पर बढ़कर आपको दिखा दे बो हो चुके है 40 इस प्रकार से यहां पर कहा गया है कि दबब पोस्ट आफ जूनियर ओफिस असिस्टेंट आइटी अन डिस्पेंसर है बीन अब दिफिड को मतलम होता है समेलित किया गया है अगेंस पोस्ट कोड़ 965 and 967 यहां पर इनके बद थे यह अब एक जगा ही परदर्शित कियए गया है जो कि 965 में ही परदर्शित है किये मतलब की जे शेओ आइटी पोस्ट कोड़ 965 में ही इसे अब दर्शाया तो अब यहां पर the number of post of above mentioned post are under अब देखो जो junior office assistant IT की जो ब्रेक आफ पोस्ट है विबिन डिपार्टमेंट का गॉर्डिंग आप देख सकते हो जहां पर पहले ये टेक्निकल एडुकेशनल वोकेशनल एंड इंडुर्स्टिल ट्रेनिंग सुंदर नगर जो आप यहां पर यह देख सकते हो पहले यहां पर जो total post आपको देखने को मिले थे यह आपको 16 देखने को मिले गए थे लेकिन आप यहां पर यह बढ़के 40 हो चुके हैं इस परकार land record कुछ नए पद भी यहां पर जोड़े गए हैं नए department से जोड़े गए हैं जैसे कि आप देख सकते हो HRTC में जोड़े गए हैं 130 पद यहां पर भरे जाएंगे यह JIT के post है तो इस परकार से आप देख सकते हो language and culture तो total यहां पर जो पदों की संख्याब हो चुकी है बो 319 हो चुकी है लेकिन अभी यहां पर यह साफ साफ कहा गया है कि एक्जाम होने तक पद घट भी सकते हैं और बढ़ भी सकते हैं जैसे कि आपने देखा पदों की यहां पर अफिलाल बढ़ोतरी हुई है बाकी घटेंगे इसके बारे में भी कुछ कहा नहीं जा सकता तो जो टोटल पद यहां पर आप देख सकते हो डिस्पेंसर के भी अब टोटल 11 पद हो चुके है जुनेर आफिस असिस्टेंट के टोटल 198 से 319 हो चुके है तो यह डेली अपडेट के लिए अपने चैनल से जुड़े रहना है कुछ एक चीज़े चूट जाती है वो भी आपको करवाई जाएगी बाकी आज की वीडियो भी मैंने एक बनाई थी जिसमें मैंने ये कहा था कि अब एक महीने के अंदर आपको पोस्ट कोड 1965 के लिए किस परकार से त्यारी करनी चाहिए आपको रिवीजन करना चाहिए किस टॉपिक पर जादा ध्यान देना चाहिए ये सब चीज़े मैंने आपको बताई है तो चैनल से आपने जुड़े रहना है बाकी डेली अपडेट्स के लिए आपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना नोटिफिकेशन को ओन करना ना भूले